अलो असलाम अलेकूं दूसमें मॉहमद अभीर, यह आ टेक्निकल अनलिस्ट के के सब्सक्राइब मार्केट के वीकली और मंत्ली अनलिसिस के साथ मैं हासर हूं इस अब आज के दिन अगर फ्राइडे 30 अप्रिल के अगर हम बात करें फ्राइडे के दिन आज के दिन 44,262 पे के सी अंडरी इंडेक्स ने क्लोजिं दिगाई 600 पॉंट्स लूस के 153 मिलिन की वाल्यूम और वीकली रिटैन हम देख सकते हैं कि नेगटिव तो ही गया ता उसके साथ मंत्ली रिटैन भी हम देख सकते हैं जाने 0.38% हो गया थोड़ी बहुत और अजस्में हो सकता है बाकी है चुकि डिटा जो फोड़ी जो फोड़ी रिटैन होता है तो इस टेक्स टाइम बढ़ी है कि मंत्ली रिटैन पे हमारे इंडेक्स हो है वह में नेगटिव रिटैन दिते हमें नजर आ रहा है देखने के बात करें तो अभी हमार पर 12.9 billion की वाल्यू ठीटे नजर आ रही है जो के इंडिकेशन है के वीक बेसे पर डिक्न हमें देखने को में आज की जो वैल्यू ट्रेड़ी बिलियन हमार पर नजर आती है अगें 45,000 इंडेक्स पांट पिसको रिजेक्शन में रिए रिजेक्शन में लेके बाद हम देख सकते हैं के स्रॉंग सेलिंग मार्के नजर आ यह 44,151 के स्टें टेइ लोग बनाई और सस्टें किया 44,200 का सब्बोर्ट लेवल गुएंग फ़रवड 75 इंड दाउं 16 वर आप 9 रिमें उंचेंज सेक्टर वाथ कर लें सेक्टर वास अंदेख सरीं टेक्नोलजी से में ओलिंग एस घ्सक्राइशन मार्केटिं कपरिशल वांग में जोटी जितने सेक्टर जूंग सेलिंग देखी और हम बात करें वालिम दीट एक टिट्र गैं लोजट अगैं तो त्यार्य अगैं प्लोजट अज़र 4-4 level test करके उसके उपर इसने close ही निखाई with 1000 पॉइंड नेगरिव 27 constituents remained down and 3 were up Majority हम देख सकते हैं sector wise cement, water and gas exploration बड़ी जेतने sectors आँच overall market के अंदर हमने selling देखी जो के Friday के एग ritual भी होता है considering Friday की जो आइमिंग गरी फॉट कर दी गई है due to revise schedule of state bank of Pakistan तो खादे के दिन, नौ बजे से, साड़े यारह ही जो मार्केट की गई है इसमें यही चीज ऐंडिकेशन दी कि आज के दिन, तो ऑप टिफर चैस्ट्री करके, आज के लेंगा जीमें सेमें सेक्टर की बात करनें, सेमें सतरादा पॉंट स्थी की है यह प्रफ्टिक्टिव से बात करें लुदिए प्रफ्टिक्टिव से बात करें इस वीक के जो अनालिसिस पर किये थी उसमें मुझे सेलिंग नजर आती थी यह एक एरिया है जो मैंने मार्क किया है यह अपने अनलेसिस में चीज बता रहा था जो के हमें एक सपोर्ट दे रहा था और ट्रेंड वापसाइब रहा था तो मैंने चीज कहते है कि यह को इनकोई डारेक्शन मार्क लेगी या तो तोड़के मार्के रिजिस्टन्स 46,000 उप पर बनेमिक है जो मार्केश वगायां थर्ड वे लॉक डाउन बहुत सारी चीजें अपार्ट फर्म पॉजिटिव पंपीनी इस रिजल्स मार्केट के इंसे जो संटिमेंस रहा थे में नजर आते हैं रिज़र्ट सीजन के वजय से और आल इंपक्ट के अंदर हमें नजर आ तो उसी इसाब से मार्केट के अंदर हमें नजर आते हैं तो हम देख सकते हैं कि यह लेवल था सपोर्ट लेवल वह इसने मार्केट ने आज तोड़ा है अराउंड 44,600 का और उसके नीचे मार्केट ने क्लोज दिखाई विच इंडिगेट के मार्केट के डेली बेसिस पे जो है वह बेरिश जो है वो ट्रेंड की इंडिकेट ने इस अपोर्ट करिये मैं तो 43,500 पर हमें नजर आती है सो यह सिच्वेशन है सब्सक्राइब कर देख सकते हैं मार्केट के अंदर डेली बेसिस पर जो है वनने डेक्लाइन देखा है प्लोजिंग आती है मार्केट नेगरिफ करती है यह इस अप टेक्निकल इंडिकेशन है मार्केट की दरफ से हीट मैप पे नजर डालने की वैसे तो फैर जरुवत नहीं है विगाद हमें पता है कि मिजॉट्टी सेलिंग हुई है हो तमाम हम देख सकते हैं सेक्टर इस नेगिटिव हैं विकली बेसिस पर नजर डालें जो के टेक्निक में आपको बताता है रहता हूं तरह यह करें तो पर नज रहता है रहता है शरुट्टी कि विकली बेसिस पर बीट नहीं परवर्ड जैलिग नजर आथी प्रफित आएग इस आप लेट पर नेजर अशेंग में परवर्ड रहता है वो जानिस फर्वर्वर कर देख सकते हैं बिलोचे सांग्लास और हम देख सकते हैं इसके अंदर भी सेलिंग एस्पेक्टेट है पाग एलेक्ट्रों हमें पता है रिस इंडी इनके प्रांट में और जिनके ऑफिस में आग लगी तो इसके वजासे हम देख सकते हैं शेयर पाइस पर भी एफेक्ट आया या तो उन शेयर पाइसे एक्जिट ले सकें या फिर उन शेयर जो अच्छे फंडमेंटली स्ट्रॉंग स्क्रिप्स हैं उनके अंदर जो है वह बाइंग करके अपने पॉप्फोलियों में लॉंग टर्म आप लोग रख सकें अब हम बात करें ओविस्टी वीख ली अणालिसिस की इन टर्म्स अफ नंबर्स तो अगर हम अपने नंबर्स के अगर हम बात करें मंतली बेसे पे तो हम देख सकते हैं कि मंतली बेसे जो हमारी एप्रिल कम अंपन स्टार्ट वहा था तो मार्केट ने 44,300 से एंट्री ली थ के बाद हम देख सकते हैं क्लोजिंग 44,929 पर इसके बाद से हम देख सकते हैं कंटियूस अपार्ट फॉंडे तुस्डे वन इस दिन हम क्लोजिंग सकते हैं 45,300 पर 44,700 पर 44,200 तो हमने कंटियूस वीग-on-week basis पे मार्केट के अंदा डिक्लाइन देखा मंतली अगर हम पॉं के मंतली वॉल्यम की तो तेकरीबन 3,3,000,000,000 की जो है मार्केट के अंदर मंतली रिटेंट की बाद करें तो इस अगर अ बात करें तो यह सिनर्यो है इस वीग के बात करें तो और आल रिकाट वाइस अपॉज्ट पोजिट्ट इन। और उसी नहीं हैं अपने जितने पांस मंदे के दिन की तो वाइब आट कि शीय से मार्के ने से अलिंग कंटिनुशन दे कि कमर्शल बैंक के अंदर भी हमने से लिए इसे मार्के ने और अट डेपाया और टेक्नोलजी लास्ट आज की दिन जो है सबसे ज़्याद हम ने इसमें सेलिंग देखिए सोवराल मार्केट ने जो है के सी हंडेट इंडेक्स ने 37.29 पॉइंट्स लूज किये मंत और बेसिस पे क्या मैं थर्टी इंडेक्स ही बात करें तो के मैं थर्टी इंडेक्स के भी आम मुमेंटम देख सकते हैं मंत और म की बात करें कि हमाई 30 इंडेक्स टैंड से 0.43 परसंटेज अगें डिकलाइन हम देखा सबसे लोइस्ट आज के दिन हमने मार्केट के अंदर क्लोजिंग देखी विस्टीवन मिलियन वॉल्म सबसे लोइस्ट इस्वी की जो वॉल्म थी वो 27 मिलियन की थी जो के कल थी मार्क की सिट्विशन है वो थोड़ी सी बेतर हो एक और स्ट्स पर अगर हम बात कर लें सो वो स्टैट्स हैं ऑबिस्टी मंतली कंपारिशन के जो हिस्टॉरिकल मंतली परफॉर्मसिस है मार्केट की तो इसमें हम देख सकते हैं कि हमारे पास जो लोजिंग आई है फॉर इसेंपल जनवरी की आई थी अगर हम year on year basis पर बात करें तो 2020 में 2.20% जनवरी में मार्केट वस अपती हम देख सकते हैं कि 2021 का जनवरी जो था उसने 4% का गें किया year on year basis 6.01% पर फेब की अगर मंत में देखें तो 2020 में बहुत जादा consolidation थी माइस 8% की वर 2021 के जो फैब है उसमें हमने consolidation कम देखी और year on year basis पर February का जो मन था उसमें तक्रीव है 7% का गें हमने market के अंदर देखा कि ऐसी हेंड़े इंडेक्स किया पर बात हो रही है मार्च पर अगर हम बात करें तो मार्च considering जो है लास्ट यर 2019 पंडेमिक 2019 से 2020 अगर हम बात करें तो पंडेमिक हिट सीजन था और 2020 में market crash की थी तो उनमें वहां से majority decline देखा था लिगन April का month onward जो है वो काफी जादा positive सा भी था था unfortunately अगर हम 2021 की अप्रिल की बात करें तो हमारे पास यहां पर जो रिटर्न है वो मानेस 0.73% का है monthly basis पे so going forward में जून जुलाय देखा जाए तो रिजर्ट सीजन के बाद एक recovery period होते है और इसके बाद market काफी है तक sustainability दिखाती है लेकिन अभी जो pandemic situation है so hopefully the hopes to अपनी अची रखनी चाहिए तो हम देखेंगे कि में किया result आता है फिर जून के क्या वहां से result build होता है so यह data monthly analysis जो कि बहुत जरूरी है investors को देखना चाहिए because month on basis पे अगर पिछले साल से comparison किया जाए तो हमें पता चलता है कि हमारी market किस direction में move कर रही है so this was the weekly and monthly closing analysis of the KC 100 index and KMI 30 index बाकी hopefully market की जो भी working होगी वो हम next week दिखते है कि हमार पस क्या working आती but going forward अभी जो pandemic season है और जो timings भी शॉत कर दीए से हमें लगता है कि investor जाए market के अंदर से participation market के अंदर जो participation है वो हम ही रखेंगे so this was the analysis मिलते है next week अपने regular analysis के साथ द्वा में आदर कें ते से सेफ and please follow SOPs because by following SOPs we can hopefully defeat this pandemic once again until next time this is Mohamed Abhi signing off take care and last is